Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing. नमस्कार दोस्तों, मैं umesh sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पांच स्टॉक बताने वाला हूं जो आने वाले ट्रेडिंग सेशन में आपके लिए काफी बेनिफिशियल हो सकते हैं। ये पांचों स्टॉक की दोस्तों मैं एनालिसिस करूंगा डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम्स में, मतलब कुछ स्टॉक्स को मैं आवरली चार्ट पे एनालिसिस करके बताऊंगा, कुछ स्टॉक को मैं डेली चार्ट पे एनालिसिस करके बताऊंगा और एग्जैक्टली आपको बताना चाहूंगा कि कहां से उसमें ब्रेकआउट्स या फिर पुल बैक देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों इन पांचों स्टॉक की एनालिसिस हम करना चाहेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों और भी चीजें हैं जो इन स्टॉक्स के बारे में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहला स्टॉक दोस्तों जो मैं आपके लिए बताने वाला हूं वो है माइंडट्री। माइंडट्री स्टॉक दोस्तों हमने यहाँ पे लगा दिया है और मैं इसको आवरली चार्ट पे इसको एनालाइज करना चाहूंगा और बिल्कुल डिटेल एनालिसिस दोस्तों इसकी मैं देना चाहूंगा। अगर हम देखेंगे माइंडट्री का जो स्टॉक है अभी जो ट्रेड करा रहा है वो चार हजार नौ सौ सत्ताईस रुपए के आसपास है, forty four thousand nine hundred twenty seven के आसपास। और अगर मैं इसकी एनालिसिस करूं तो दोस्तों यहाँ पे मैं बहुत क्लियर कट तरीके से आपको बताना चाहूँगा कि इसमें एक पैटर्न फॉर्म हुआ है और उस पैटर्न का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। पैटर्न क्या है दोस्तों वो हम यहाँ पे समझेंगे। ये पैटर्न कुछ इस तरीके का देखने को मिला है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं माइंडट्री की बात क्यों कर रहा हूँ उसका एक रीजन है। सबसे बड़ा रीजन ये है कि जब बाजार डाउन ट्रेंड में चलता है और लोअर हाई और लोअर लो बाजार में देखने को मिलते हैं या फिर उस स्टॉक में देखने को मिलते हैं तो बाजार की एक रेंज होती है और वो जब रेंज को ब्रेक करता है तो वहां से उसमें बाइंग देखने को मिल सकती है। अब अगर हम माइंडट्री को देखेंगे तो लगातार इसमें लोअर हाई इसमें लगातार देखने को मिल रहे थे और लोअर लो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे होंगे। तो इस केस में क्या करते हैं, जो हाई होते हैं उसको कनेक्ट करते हैं, लो को कनेक्ट करते हैं। अब यहां से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक पुल बैक देखने को मिला है। अब पुल बैक देखने को मिला यानी कि एक ब्रेकआउट देखने को मिला और जो ब्रेकआउट वाली कैंडल थी उसमें वॉल्यूम्स काफी ज्यादा हाई थे। तो यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूंगा कि हायर वॉल्यूम के साथ आप इसमें क्या कर सकते हैं, अपनी बाइंग ट्रेड बना सकते हैं। दोस्तों पहले मैं आपको कहना चाहूंगा कि यहाँ पे मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप बाय बना लो, आपको फिर भी अपनी खुद की एनालिसिस करनी पड़ेगी। हो सकता है कि इसमें मेरे क्लाइंट्स का ट्रेड हो सकता है, बट यहाँ पे आपको बोलना चाहूँगा कि आप जब भी अपना कोई ट्रेड बनाते हैं तो खुद की सेल्फ एनालिसिस और या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके ही उसमें ट्रेड करिएगा। यहाँ पे ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये है कि जो स्टॉक्स मैं बता रहा हूँ आपको उसमें मेरी खुद की तो एनालिसिस है, हो सकता है मेरी एनालिसिस गलत भी हो सकती है, बट उसका एक रीज़न है। उस एनालिसिस के पीछे का जो कारण है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि टेक्निकल में एक चीज़ बोली जाती है कि हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ, इतिहास हमेशा दोहराया जाता है। तो यहाँ पे जब भी हमने पुराने चार्ट्स में देखने को मिला है कि जब भी लोअर हाई बाजार में देखने को मिलते हैं, लोअर लो बाजार में देखने को मिलते हैं और यहाँ पे जब ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो ब्रेकआउट के बाद बाजार थोड़ा सा कंसोलिडेट करता है, फिर एक फिर से एक पुल बैक देता है और उसके अकॉर्डिंगली बाजार में जो डिफरेंस होता है हाई और लो के बीच में डिफरेंस होता है उतना टारगेट आपको देखने को मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से अगर आवरली चार्ट की बात करें तो forty four 970 के आसपास का रेट मुझे लगता है कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकता है। तो ये जो स्टॉक है माइंडट्री, इसको अपनी रडार में रखिएगा, खुद इसमें एनालिसिस करिएगा और फिर देखिएगा कि ये स्टॉक कहाँ तक बढ़ता है। अब हम चलते हैं अगले स्टॉक की ओर, जो है जेनेसिस इंटरनेशनल। मैं क्या करता हूँ, जेनेसिस इंटरनेशनल का चार्ट आपके सामने यहाँ पे लगा देता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में ही कहा था कि हम हर स्टॉक के एनालिसिस उसके डिफरेंट टाइम फ्रेम पे करेंगे, तो यहाँ पे जेनेसिस इंटरनेशनल का स्टॉक मैं आपके, आपको, आपके सामने लगा देता हूँ। और यहाँ पे आप इसका अगर रेट देखेंगे तो रेट इसका चल रहा है 715, अब 715 के आसपास का रेट चल रहा है। बट इसकी एनालिसिस हम आवरली चार्ट पे नहीं, वीकली चार्ट पे करेंगे। अब वीकली चार्ट पे मैं इसकी एनालिसिस क्यों कर रहा हूँ, क्या रीज़न है उसका, मैं बताना चाहूँगा दोस्तों कि ज़रूरी नहीं है कि स्टॉक, हर स्टॉक स्मॉलर टाइम फ्रेम पे चलते हैं, वीकली चार्ट पे भी चलते हैं, जिसमें हमें एक ओवरव्यू मिल जाता है कि ओवरव्यू के अकॉर्डिंगली हम थोड़े लॉन्ग टर्म के ट्रेड उसमें बना सकते हैं। अगर हम जेनेसिस इंटरनेशनल को देखें तो आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी दोस्तों, वो है वॉल्यूम। और ब्रेकआउट के बाद जो वॉल्यूम आता है दोस्तों, और वो जो वॉल्यूम है वो इतना ज़्यादा ज़बरदस्त है। अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे एक ब्रेकआउट था, आ, कुछ मान के चलेगा, मैं एग्जैक्टली आपको फिगर आपको बताना चाहूँगा, वो बनता था 670 के आसपास। 670 का इसका एक रजिस्टेंस लेवल था और रजिस्टेंस का जो ब्रेकआउट आया है वो वॉल्यूम के साथ है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे वॉल्यूम आपको देखने को मिला है। और अगर आप चाहे वॉल्यूम बार्स देखते हैं, अगर यहाँ बार, बार भी अगर आप अपने चार्ट पे लगाते हैं तो वहाँ पे भी आपको वॉल्यूम्स देखने को मिलेंगे और कैंडल भी वॉल्यूम वाली है जिसको हम मोरोबोजू कैंडल बोलते हैं। तो दोस्तों 670 का इसका एक लेवल है। अब यहाँ पे सात सौ सोलह रुपये चल रहा है। अब यहाँ पे अगर आपको अपना ट्रेड प्लान करना है तो कैसे करना है वो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। अगर आप चाहें तो 716 पे अपनी बाय पोजीशन बना सकते हैं। दोस्तों मैं फिर से कहना चाहूँगा, मैं आपको फोर्सफुली नहीं कह रहा कि बाय करो। यहाँ पे इसमें मेरे ट्रेड, मेरे खुद के क्लाइंट्स की पोजीशन हो सकती है, बट दो कंडीशन मैं आपको रख देता हूं कि या तो आप 715 के आसपास चाहो तो इसमें आप बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हो। कई बार क्या होता है, बाजार नीचे आता है और 670 के आसपास क्या करता है, रिटेस्ट करता है और रिटेस्ट के बाद पुल बैक देता है। तो दोस्तों अगर आपको पुल बैक के बारे में पता तो पुल बैक के ऊपर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है जो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, पिन कमेंट में मिल जाएगी। इसके अलावा आप आई बटन में भी हमारी पुल बैक की वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पुल बैक भी देखने को मिल सकता है, तो आप चाहे तो अपनी बाय पोजीशन बना के फिर 670 तक आता है तो वहां से आप इसमें क्या कर सकते हैं, अपनी एवरेजिंग भी कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा स्टॉक है, इसको आप अपने रडार में रखिएगा। वॉल्यूम के साथ इसमें ब्रेकआउट आया है, तो जब भी किसी स्टॉक में वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट आता है और बड़े टाइम फ्रेम पे आता है, daily chart, weekly chart, monthly chart पे, तो वो स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा हो सकता है। अब हम बात करेंगे दोस्तों तीसरे स्टॉक की, जो है इन्फोसिस। अब इन्फोसिस का चार्ट मैं आपको लगाना चाहूंगा और इन्फो, इन्फोसिस का जो चार्ट की हम प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों वो है आवरली चार्ट पे, क्योंकि आपको जैसे बताया था कि डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम्स पे डिफरेंट डिफरेंट ब्रेकआउट्स हमें देखने को मिलते हैं।
तो इन्फोसिस का चार्ट मैं आपके सामने लगा देता हूँ, इन्फी का चार्ट, और इन्फी को अगर हम देखें, इन्फोसिस का चार्ट हमने अवर्ली का यहाँ पे लगा दिया। अब अवर्ली के चार्ट पे भी अगर देखें तो अभी इन्फोसिस का जो प्राइस चल रहा है वो 1480 के आसपास चल रहा है। अब अगर यहाँ पे हम वही फॉलिंग वेज का यूज़ करें तो फॉलिंग वेज इस तरीके से हमें फिलहाल अभी क्या दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ से देखें तो इन्फोसिस में अभी ब्रेकआउट तो हमें देखने को नहीं मिला, बट ब्रेकआउट जल्दी आ सकता है। जैसे कि हमने इससे पहले वाला जो माइंड ट्री स्टॉक बताया था तो माइंड ट्री में भी इसी तरीके का पैटर्न देखने को मिला था, बट माइंड ट्री का जो ब्रेकआउट आ चुका था, बट अभी इसका क्या ब्रेकआउट आया नहीं है। इसका जो ब्रेकआउट आएगा वो 1490 के आसपास आएगा, 1490 के आसपास। तो जैसे ही 1490 का लेवल ब्रेक होता है, अभी 1480 का रेट चल रहा है, 1490 का लेवल ब्रेक होता है तो वहां पे आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ दो बुलिश कैंडल फाइंड करनी है और बुलिश कैंडल के ऊपर यहाँ पे आप अपनी बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। और ये अवर्ली चार्ट पे अभी एक रेंज में फंसा हुआ है, तो रेंज से तो बाहर निकलेगा निकलेगा। अब जब रेंज से बाहर निकलेगा तो फिर क्या होगा दोस्तों, वही डिफरेंस होगा जो हाई और लो के बीच में डिफरेंस होगा, उतना ही टारगेट आपको देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से इन्फोसिस एक अच्छा स्टॉक हो सकता है। 1419 के ऊपर, 1490 के ऊपर इसमें बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। और जब ये लेवल ब्रेक करेगा तो मैं खुद अपने जो क्लाइंट्स हैं या फिर मेरे जो खुद के क्लाइंट्स हैं उनको मैं इसमें बाइंग पोजीशन बनवाना चाहूँगा। तो ये एक अच्छा स्टॉक हो सकता है। मैं बस लेवल का वेट कर रहा हूँ। और एनालिसिस ऐसा नहीं है कि सिर्फ होने के बाद ही आपको करना है, होने से पहले भी दोस्तों आप अपनी नज़र में रखिए। आपको पता है इन्फोसिस रेंज में चल रहा है, 1490 ब्रेक करेगा खरीद लूंगा, तो उसको लिख के रखिए और इसमें अलर्ट लगा के रखिए और उस चार्ट को देखते रहिए, प्राइस को देखते रहिए, और जैसे ही वो उसका ब्रेकआउट आता है तो आपको पता चल जाएगा कि मुझे क्या करना है। तो कई लोग कहते हैं ना, मैं मैंने मिस कर दिया ये पॉइंट, मैं ले नहीं पाया, मैं बिजी था, मैंने चार्ट को बाद में देखा। आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा कि आपने ये सोचा होगा कि यार मैं ट्रेड करने वाला था बट वो मेरे हाथ से निकल गया, मैं देख नहीं पाया, क्योंकि हमने एनालिसिस उस उस स्टॉक की पहले करी नहीं। अगर स्टॉक की एनालिसिस पहले कर लेते तो बेटर रहता। तो बहुत अच्छा स्टॉक है, 1490 के ऊपर अच्छी बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हो। और मैं खुद 1490 के ऊपर जाएगा तो मैं खुद अपने क्लाइंट को सलाह दूंगा कि स्टॉक में वो बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक इन्फोसिस स्टॉक है, इसके बारे में मैंने बता दिया आपको। और आप जब 1490 का लेवल ब्रेक होगा तो इसमें आप अपनी बाय अपॉर्चुनिटी क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। अगला जो स्टॉक है दोस्तों वो है जियो, जियो फिन सर्विसेज का स्टॉक है। और ये जो स्टॉक है दोस्तों हमने पहले भी सजेस्ट किया था, आज भी दोस्तों इसको सजेस्ट करना चाहेंगे और इसकी एनालिसिस मैं आपको करके देना चाहूंगा। जियो फिन सर्विसेज का स्टॉक मैं आपके सामने यहाँ लगा देता हूँ और यहाँ पे दोस्तों मैं इसका डेली चार्ट लगाना पसंद करूंगा। अब डेली चार्ट जियो फिन सर्विसेज का मैं यहाँ पे लगाता हूँ और प्राइस जो भी चल रहा है दोस्तों इसका वो है 373। और आपको बोलना चाहूँगा दोस्तों इसको हमने बहुत पहले सजेस्ट किया था, इसमें पहले भी ब्रेकआउट देखने को मिला था और आज फिर से दोस्तों ब्रेकआउट की तरफ है। अब ब्रेकआउट क्या है उसको थोड़ा सा मैं सजेस्ट करना चाहूँगा, बताना चाहूँगा। तो अभी फिलहाल आपको कुछ इस तरीके का पैटर्न दिखाई दे रहा है और अभी अगर देखें तो 373 के आसपास का ही इसमें एक ब्रेकआउट है और ब्रेकआउट आने वाला है दोस्तों, क्योंकि अब अगर आप देखेंगे तो प्राइस है ऑलरेडी रेजिस्टेंस पे खड़ा हुआ है, क्योंकि पहला हाई ये देखने को मिला था, दूसरा हाई यहाँ पे देखने को मिला टी वन ये है, टी टू ये है, टॉप वन टॉप टू। अब यहाँ से अब जैसे ही इसका लेवल ब्रेक होगा 373, 375 के ऊपर चलना स्टार्ट होगा तो इसमें भी आपको बाय अपॉर्चुनिटी दिखाई देगी। दूसरी चीज़ दोस्तों बोलना चाहूँगा कि अगर आप इस स्टॉक का चार्ट देखें तो चार्ट पे आपको ये देखने को मिला होगा कि पहला रेजिस्टेंस ये एकदम से तेजी आई, रिटेस्ट करा, फिर तेजी आई। दूसरा यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, वापस से नीचे आया, वापस से तेजी से इसने एक बाउंस बैक दिया। तो कई बार हमें देखने को मिलता है कि बाजार में जब एक तेजी आनी होती है तो वो इस तरीके से चलता है, वो इस तरीके से चलने की कोशिश करता है, ऐसा नहीं है कि सीधा सीधा ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे जो स्टॉक है बार बार अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करता हुआ ये लगातार ऊपर की तरफ जा रहा है। तो स्टॉक फंडामेंटली बहुत अच्छा है और टेक्निकली मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। इसको भी आप क्या कर सकते हैं, अपनी रडार में रख सकते हैं। इसको हमने पहले भी बहुत नीचे रेटों पे सजेस्ट किया था और आज तो इसका रेट काफ़ी अच्छा है। और हम यही बोलना चाहेंगे कि ये जो रेट्स हैं जो हम आपको बता रहे हैं ये बुरे रेट्स नहीं है, आपको सिर्फ अपना Technical Analysis यूज़ करना है और उसके अकॉर्डिंगली क्या कर सकते हैं, इस पर काम कर सकते हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों आपको ये भी देखने को मिलती है कि कई बार जब भी ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो ब्रेकआउट के बाद एक बार रिटेस्ट करने आता है और रिटेस्ट के बाद पुल बैक देता है। इसलिए कहता हूँ कि पुल बैक वाली जो वीडियो है हमारी हमने पहले शूट करी हुई है, उसको आप देख सकते हैं। पिन कमेंट में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा या फिर आई बटन पे आप चेकआउट कर सकते हैं। और ये क्या होता है कि यहाँ पे रिटेस्ट करके वापस से ऊपर जाता है। अब ऐसा नहीं है कि भाई स्टॉक है 375 पे रेजिस्टेंस है तो सीधा 380, 390, 400 चले जाएगा। वो जाता ऊपर है, वापस नीचे आता है, फिर तेजी पकड़ता है। और ऐसा कई बार हमें देखने को मिला है। तो कोशिश करिए कि कई बार ऐसा होता है कि फर्स्ट टाइम में भी टारगेट्स आ जाते हैं, बट कई बार ज़्यादातर के सेवेंटी एट्टी परसेंट ऐसा होता है कि रिटेस्ट करने आता है, सेवेंटी से एट्टी परसेंट रिटेस्ट करने आता है। तो कुछ क्वांटिटी वहाँ पर बाय करिए, थोड़ा बाजार नीचे आता है, रिटेस्ट का वेट करिए और जैसे उसके बाद पुल बैक देगा तो फिर दोस्तों वहाँ पे जो टारगेट की एक्यूरेसी होती है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। तो इस चीज़ को दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों जो अगला स्टॉक बताने वाला हूँ वो काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है और इस स्टॉक में भी ब्रेकआउट आया है, वो ब्रेकआउट कल के दिन ही में देखने को मिला है और हो सकता है कि इस स्टॉक में मेरे क्लाइंट की पोजीशन भी हो सकती है। वो स्टॉक क्या है वो मैं आपको बताना चाहूँगा जल्दी से, वो है कैनरा बैंक। कैनरा बैंक का चार्ट देखेंगे तो चार्ट कुछ इस तरीके का दिखाई देगा और कैनरा बैंक में यहाँ पे एक रजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस का हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला है। और ये जो ब्रेकआउट है दोस्तों, अगर उसकी हम बात करें, प्राइस तो अभी इसका जो चल रहा है एग्जैक्टली प्राइस की बात करूँ 615 है और ब्रेकआउट जो है इसमें 600 के आसपास ब्रेक, 602 के आसपास ब्रेकआउट आया था और अभी स्टॉक का प्राइस 615 ऑलरेडी बताया हुआ है। रेजिस्टेंस लेवल है, रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है, थोड़ा सा ऊपर जा सकता है और फिर से ही इस लेवल के आसपास इसमें फिर से रिटेस्ट करके फिर से पुल बैक दे सकता है। तो ये बहुत अच्छा स्टॉक है, वॉल्यूम्स बहुत अच्छे हैं इसमें और इस स्टॉक में भी अपनी पैनी नज़र बना के रखिएगा। और ये स्टॉक मुझे लग रहा है आने वाले ट्रेडिंग सेशन में अच्छी खासी तेजी दिखा सकता है। मुझे जो टारगेट्स लग रहे हैं इसमें 640, 650 के टारगेट लग रहे हैं। फिर से कहना चाहूँगा, अगर आप इस स्टॉक को बाय करते हैं उससे पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले लीजिएगा या फिर आप खुद की सेल्फ रिसर्च कर सकते हैं।
इसके अलावा भी मैंने दोस्तों जैसे आपको फाइव स्टॉक्स बता दिए हैं, इसके अलावा भी काफ़ी स्टॉक्स हैं जिसकी डिटेल हम अपने पब्लिक टेलीग्राम चैनल पे भेजते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो हमारी एडवाइजरी भी ले सकते हैं, क्योंकि ऐसे स्टॉक्स जो हैं हम अपने क्लाइंट्स को, पर्सनल क्लाइंट्स को सजेस्ट करते हैं। तो इन सब की डिटेल्स आपको हमारे लिंक यानी कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ पे मिल जाएगी। तो ये स्टॉक अच्छा स्टॉक है दोस्तों, मैंने आपको इसको टारगेट्स बता दिए, लेवल्स बता दिए। इसमें ब्रेकआउट है डेली के चार्ट पे, बहुत अच्छा ब्रेकआउट है, हमें देखने को मिला है। और जब आप सेल्फ रिसर्च रिसर्च करते हैं तो इस तरीके के जो चार्ट हैं खुद से फाइंड करने की कोशिश करा करिए। तो आज दोस्तों मैंने आपको फाइव स्टॉक्स बताए हैं, इनमें खुद ही रिसर्च करिए। और अगर आपको रिसर्च करनी नहीं आती तो हमारा एक कोर्स है, चाहे तो आप उसको भी एनरोल कर सकते हैं, नहीं तो हमारी कुछ फ्री वीडियोस हैं जो कि आपको हमारे YouTube वीडियो के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। और जो पुल बैक के बारे में जो बात करी है, जो आप पूरी वीडियो में पुल बैक के बारे में बात करी थी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में जो पांच स्टॉक बताए वो आपको कैसे लगे नीचे कमेंट बॉक्स पर कमेंट जरूर करिए। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी वीडियो बनाता रहूं तो उसको भी दोस्तों कमेंट करिए, क्योंकि जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे, जब तक आप अपनी अपनी बा जब अपनी अपनी बात हमारे सामने नहीं रखेंगे तो हमें कैसा पता चलेगा। और हम आपके सारे कमेंट पढ़ते हैं और सारे कमेंट को दोस्तों हम कोशिश करते हैं कि आपके जो भी विशेज़ हैं उसको फुलफिल करें। तो ऐसे ही किसी ने मेरे को कमेंट किया था जिन्होंने बोला था कि कुछ अच्छे स्टॉक्स बताओ, तो मैंने सोचा जो अच्छे स्टॉक्स हैं आप ही को क्या सबको बता देते हैं, और हम अपनी वीडियो के थ्रू ये सारे जो मैसेजेस हैं वो कन्वे करने की कोशिश करते हैं। तो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो नीचे हमारा नंबर है, उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और सीखने के लिए दोस्तों आप हमारा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी सारी डिटेल मिल जाएगी, आपको एक स्क्रीन में नंबर दिख रहा होगा, उस पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आशा करूंगा आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।